जय हिंद जय भारत दोस्तों। मेरे पास बहुत से आ, मतलब डाउट आ रहे हैं, किसके रिगार्डिंग बात कर लें। UPSI, UPSI, NTPC और आपका RPF. बहुत से बच्चों का प्रश्न आ रहा है, सर हम इन तीनों का एक साथ time management कैसे करें। तो इसको बताने से पहले मैं बता दूं आपको, जब मैंने जॉब रिजाइन किया था, रिजाइन करने के पहले लगभग मैं मार्च अप्रैल 2000 मार्च में मैं छुट्टी लेकर आया था 27-28 दिन का 2021 में, और उसके बाद मैं डायरेक्ट गया रिजाइन करने लगभग जुलाई में, और अगस्त में मेरा शायद रिजिग्नेशन हुआ था, क्या अगस्त में हुआ था शायद, हाँ अगस्त में ही हुआ था, जुलाई में मैं जुलाई नहीं, एक मिनट, जुलाई, हाँ अगस्त, जुलाई अगस्त, अगस्त में ही हुआ था रिजिग्नेशन। तो आपको मैं बताऊंगा कि जब मैंने रिज़ाइन किया था तो मेरे पास चार टारगेट थे और उन चारों टारगेट में अच्छा स्कोर कैसे मैंने किया, तब आपको मैं ये समझा पाऊंगा कैसे आप, ठीक है, अगर आप 2-3 मिनट समय देंगे तब समझ पाएंगे, जल्दबाजी होगी तो निकल जाइए अभी, ज़्यादा आप, आपका समय बच जाएगा। अगर जल्दबाजी है तो अभी निकल जाइए, यहीं से वीडियो को बाहर निकलिए और चले जाइए। लेकिन अगर आप कुछ समझना चाहते हैं तो बने रहिए, 5 मिनट में समझ जाएंगे। तो मेरे पास जो टारगेट था उस समय UPSI था, फिर आपका 21 में ही जुलाई अगस्त में पेट का एग्ज़ाम था, पहली बार पेट आया था तो जुलाई अगस्त में ट्रिपल एस सी का पेट का एग्ज़ाम था। फिर आपका NTPC का एग्ज़ाम मेरा पड़ा था 26 जुलाई 2021 को, मैं आपको बता रहा हूँ 26 जुलाई 2021 को मेरा पड़ा था पेट का एग्ज़ाम। फिर और ग्रुप डी मेरे लिए था। ये चार एग्ज़ाम मेरे सामने थे। मैंने ग्रुप डी भी भर रखा था, झूठ नहीं बोलूँगा। मैं सोचा था अगर गोरखपुर मिल जाएगा तो वैसे ही कर लेंगे टाइम पास के लिए, एक सिक्योरिटी के लिए। गोरखपुर मिल गया तो अगर मतलब नज़दीक रहेगा घर से कर लेंगे। तो अब मेरे सामने आ जाते हैं चार एग्ज़ाम। इसका जब वैकेंसी आ चुका था अप्रैल 2021 में, पेट का एग्ज़ाम भी जून ऊन में ही हुआ था 2021 में, NTPC 26 जुलाई को, UPSI हुआ एग्ज़ाम आपका 2 दिसंबर को मेरा। तो मैनेज मैंने कैसे किया मैं बता दूं। मैं आ, क्लास लेता था तो मेरा मैथ रीजनिंग लगभग ठीक ही था कि मतलब स्कोर हो जाता था ठीक ठाक। पेट का एग्ज़ाम तो मैंने बत, मैं आपको ईमानदारी से बताऊं, बस करंट अफेयर पढ़ के मैंने दिया।
बस करेंट अफेयर। अब सोचेंगे सर बस आप करेंट अफेयर्स पढ़, तो मेरे मन में ये था कि अगर मान लीजिए कोई वैकेंसी आती है, लेखपाल की वैकेंसी आती है आठ हज़ार, मेरे दिमाग में ये था लेखपाल की वैकेंसी आती है आठ हज़ार और उसमें पंद्रह गुना लड़कों को बुलाया जाएगा, यानी कि पंद्रह गुना का मतलब एक लाख बीस हज़ार तक। अगर मैं मेहनत करके इन मतलब मेहनत करके अभी जो है पंद्रह गुना में आऊँगा तो बाद में कैसे आठ हज़ार लोगों में सेलेक्ट होऊंगा। तो मैंने बस करंट अफेयर सात या आठ दिन पढ़ा था कुमार गौरव सर का छः महीने वाला पेट के लिए, जो छः महीने की किताबें थी। मैंने क्या किया था, जनवरी से लेके जितना उनका फुल पत्ती का किताब था सबको छः सात दिन में पढ़ डाला और वहीं से दस में से मेरे आठ क्वेश्चन सही हो गए थे। और जीके में मेरे पचास में से चौवालीस या पैंतालीस क्वेश्चन पेट वाले एग्जाम में दो हज़ार इक्कीस वाले में सही थे। मेरा टोटल स्कोर जो बना था 85 बना था और परसेंटाइल 99.74 परसेंटाइल था। कितना? 99.74 परसेंटाइल था। तो पेट में भी अच्छा स्कोर हो गया। NTPC में मेरा जो आ, मतलब 26 जुलाई को मेरा एग्जाम था, तो उसी बीच में मैंने आपको बताया 17 जुलाई को जो है मेरा मदर का डेथ हो गया था 17 को। अब मैं उस समय था दंतेवाड़ा में, तो उस समय फिर मैंने कुमार गौरव सर का बस करेंट अफेयर पढ़ा था और आठ में से पांच क्वेश्चन करेंट अफेयर के उनके आ गए थे। और मेरे दिमाग में फिर वही बात थी कि अभी मैं अगर प्री एग्जाम नहीं निकाल पाऊंगा तो मेंस कैसे निकलेगा। तो मैंने ज़्यादा फोकस नहीं किया क्योंकि मेरी सिचुएशन उस समय मतलब ऐसी थी, आप समझ सकते हैं। तो मैंने बस करंट अफेयर का उनका मैराथन वीडियो देखा और एग्ज़ाम दिया, मेरे 83 मार्क्स जो है बन गए थे नॉर्मलाइजेशन के बाद। फिर उसके बाद आपका कितना एग्ज़ाम हो गया, ग्रुप डी का तो मैंने दिया नहीं, सही बताऊं तो। UPSI का एग्ज़ाम मेरा आता है दो दिसंबर को। तो जब आप सब्जेक्ट को अच्छा कर लोगे ना भाई, तो ये सब चीज़ें जो होगा मन का वहम होगा। तो अभी जैसे बच्चे पूछ रहे हैं सर कौन सा हम फोकस करें, तो मैं आपको एकदम सही से गाइडेंस दूंगा, निस्वार्थ गाइडेंस दूंगा, ताकि आपको फायदा हो सके। तो देखो अभी UPSI की सबसे पहली बात समझो, वैकेंसी आई नहीं है। NTPC का फॉर्म अप्लाई होना स्टार्ट हुआ है। कम से कम इनमें आपको इसमें NTPC में मुझे लगता है नौ मंथ का समय मिल सकता है, मतलब छः महीना तो मिनिमम मिलेगा ही मिलेगा एग्जाम के लिए। NTPC के लिए मिनिमम आपको छः महीना मुझे लगता है मिलेगा ही, छः महीना मान के चलो। RPF का एग्जाम बोल रहे हैं दो तीन महीने चार महीने में हो जाएगा। तो बात करते हैं, देखो यहाँ पे आपका मैथ रीजनिंग है, मैथ प्लस रीजनिंग, अभी अधिकतर एग्ज़ाम जो है ऑनलाइन होते हैं, तो मैं ये कहूँगा कौन सी कंपनी पेपर बनाएगी यह किसी को पता नहीं होता है। तो आप क्या, आपको मैं इसी वजह से SSC previous year, NTPC previous year, UPSI previous year और जो अच्छी किताब एसडी यादव की है, चारों से मिक्स करके जब कराऊंगा तो कैसा भी पेपर आएगा, चाहे UPSI का पेपर आएगा, NTPC का आएगा, RPF का आएगा। जब आपका मैथ अच्छा हो जाएगा, आप हर क्षेत्र के क्वेश्चंस को करने लगेंगे, तो आपका कहीं सा भी कैसे भी पेपर आएगा, आपका मैथ यहाँ पे अच्छा कर लोगे। बात समझने का प्रयास करना। आप अगर रीजनिंग अच्छा कर लोगे, हर तरफ से मैं मिला के करा रहा हूँ, तो NTPC और RPF के लगभग आपके कितने छाछठ से सत्तर परसेंट क्वेश्चन कवर हो जाएंगे। छाछठ परसेंट क्वेश्चन मतलब कवर हो जाएंगे, मार्क्स नहीं आएंगे, मान के चलो छाछठ सत्तर परसेंट क्वेश्चन कवर हो जाएंगे। उसके बाद अंतर क्या पड़ता है, मेन अंतर जो पड़ता है UPSI में आपका क्या आता है, हिंदी आता है। तो हिंदी पे आप बहुत ज़्यादा फोकस मत करिए, हिंदी पे एक घंटा फोकस करिए और मूल विधि और पॉलिटी में जो पढ़ा रहा हूँ उस पे आप बस डेढ़ एक घंटा, उस पे एक डेढ़ घंटा समय दीजिए, कम से कम डेढ़ घंटा उस पे। आप ज़्यादा से ज़्यादा फोकस मैथ और रीजनिंग पे करिए, इन पे एक घंटा और डेढ़ घंटा। बाकी फिर अलग से सर क्या पढ़ें, बाकी अलग से मैं आपको हिस्ट्री का PDF दे रहा हूँ, बायोलॉजी का PDF दे रहा हूँ और पॉलिटी के लिए ये NTPC RPF के लिए मैं आपको तीन सब्जेक्ट का PDF दे रहा हूँ, हिस्ट्री का, बायोलॉजी का और आपको पॉलिटी का अलग से। UPSI का पॉलिटी अलग से दे रहा हूँ, इसका पॉलिटी। अब सोचो तीन तीन सब्जेक्ट का PDF दे रहा हूँ, फिर मैथ रीजनिंग आप कर ले रहे हो, फिर अभी कुछ दिन बाद NTPC का प्रीवियस ईयर करा दूंगा, RPF का प्रीवियस ईयर, ठीक है। आपके पास किताब खरीदने का पैसा है खरीद भी सकते हो, क्योंकि बहुत ज़्यादा मैं कराने लगूंगा तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। मैं चाहता हूं पहले एक डेढ़ महीने में जो है, दो महीने में हमारा ये पहले सब्जेक्ट खत्म हो जाए। जैसे तीन सब्जेक्ट अभी हम लोग लेके चल रहे हैं, फिर आपका तीन सब्जेक्ट फिर उठा देंगे एक डेढ़ महीने बाद, तो आपके सभी सब्जेक्ट खत्म हो जाएंगे। फिर प्रीवियस ईयर ऑब्जेक्टिव उस पर फोकस कर लिया जाएगा। तो मुझे जहाँ तक लगता है आपको अगर अभी NTPC और RPF आपका फर्स्ट टारगेट पे है तो आप इस पे फोकस तो कर ही रहे हैं, इन पे फोकस थोड़ा कम कर सकते हैं, हिंदी पे और इस पे, मतलब बस इसको बहुत ज़्यादा मत पढ़ें, तब इसको आधा घंटा ही समय दीजिए और इसको तब आप डेढ़ घंटा नहीं, इसको भी आप कितना एक घंटा ही समय दीजिए, तब इन दोनों को ढाई घंटा की जगह डेढ़ घंटा ही कर दीजिए, अपना फोकस थोड़ा इस पे बढ़ा दीजिए अगर आपका टारगेट अभी इस समय ये है तो। क्योंकि इस वैकेंसी UPSI वैकेंसी में मिनिमम आपको, मुझे जहां तक लगता है एग्जाम के लिए आज से मैं जहां तक सोचूं तो एक साल तो समय आपको मिल जाएगा, जहां तक मुझे लगता है, मेरा अनुमान है।
तो मैं यही कहूँगा कि मैं आपको इसका छः महीने में तो आपको बहुत ही बढ़िया आपको प्रिपरेशन कराऊंगा। फिर उसके बाद जब हम लोग मतलब उस बीच में मैं आपको साथ में सेक्शनल टेस्ट कराते रहूँगा, फिर आपको फुल मॉक टेस्ट स्टार्ट करूँगा मैं छः महीने बाद। फिर हम लोग कमियों पे काम करेंगे, जैसे फिर मैं बताऊंगा कैसे कमियां दूर होती हैं, कैसे सही होती हैं। फिर आपको पंद्रह बीस, ज़्यादा नहीं बीस मॉक टेस्ट, तीस मॉक टेस्ट, मतलब बीस से तीस मॉक टेस्ट में ही एकदम आपको माहिर बना दूंगा, गलतियां कम से कम होने लगेंगी हर चीज़ का, ठीक है। तो मेरे तरफ से यही सुझाव रहेगा कि UPSI, NTPC, RPF ये अधिकतर चीज़ें मन की वहम होती हैं। आप सब्जेक्ट अच्छा करने पर फोकस करिए, जीके ऑब्जेक्टिव डिस्क्रिप्टिव के साथ ऑब्जेक्टिव भी पढ़िए, सेक्शनल टेस्ट देते रहिए, यानी जिस टॉपिक को पढ़ते हैं, जिस सब्जेक्ट का, जिस चैप्टर को पढ़ते हैं उसका सेक्शनल टेस्ट जरूर दीजिए। जय हिंद, जय भारत।